तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर करने की। आप लोगों ने बहुत सारी एप्लीकेशन ढूंढ ली होगी, लेकिन इस टाइम कोई भी एप्लीकेशन वर्क नहीं कर रही है। तो आज की वीडियो में गाइस मैं आप लोगों को जो एप्लीकेशन बताने वाला हूँ वो हंड्रेड परसेंट वर्किंग है। आप लोग काफ़ी आसान तरीके से उससे lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। तो अगर आपको भी अपनी लिमिट बैंक में ट्रांसफर करना है तो आप लोग वीडियो कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि जो एप्लीकेशन मैं बता रहा हूँ आप लोगों को उस पर एक ट्रिक लगाना पड़ेगा, तभी आप लोग lazypay लेटर की लिमिट बैंक में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो चलिए फटाफट से उस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कंप्लीट प्रोसेस कि किस प्रकार से आपको ट्रांजैक्शन करना है, कितने चार्जेस देने हैं, कितने टाइम बाद आपका जो अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर करा जाएगा। लेकिन उससे पहले गाइस मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर सेट करें। तो अभी चलिए फटाफट से हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको लेजी पे का ऑप्शन मिलेगा, किस प्रकार से आपको लेजी पे लिमिट को बैंक में ट्रांसफर करना है। तो उस एप्लीकेशन का लिंक गाइस आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ही मिल जाएगा, जहां पे क्लिक करके आप लोग काफ़ी आसानी से उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। तो हमने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रखा है, चलिए एप्लीकेशन को ओपन सिंपली गाइस मैंने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आने वाला है। अब गाइस यहाँ पे आप लोगों को ट्रिक क्या लगाना है जिससे कि आप लोगों को लेजी पे का ऑप्शन मिल जाए और आप लोग उसको बैंक में ट्रांसफर कर पाए। यहाँ पे देख सकते हो कि रिचार्ज का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपने सिंपली कर देना है रिचार्ज पे क्लिक। अब रिचार्ज पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को एक ट्रिक लगाना पड़ेगा जिससे कि आप लोगों को लेजी पे का ऑप्शन मिल जाए। अदरवाइज कहीं पे भी आप लोगों को लेजी पे का ऑप्शन नहीं मिलेगा। आप लोग चाहे जैसे ट्राई कर लो, यहाँ पे लेजी पे का ऑप्शन नहीं आएगा। अगर आप लोग इस ट्रिक का यूज नहीं करते तो आप लोगों को बिल्कुल भी लेजी पे का ऑप्शन नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो अभी क्या करना है, आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर कर देना है जिस मोबाइल नंबर पर आपको रिचार्ज करना है, यानी कि यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर एंटर करना है, ठीक है। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं कि मोबाइल नंबर सबसे पहले एंटर कर लेते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैंने मोबाइल नंबर एंटर कर दिया। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद नीचे ऑपरेटर बता दिया गया है, ठीक है। जैसे कि मेरा जो ये सिम है वो जियो का है, तो यहाँ पे ऑपरेटर जो है जियो आ गया। लेकिन यहाँ पे गाइस आप लोगों को जियो सेलेक्ट नहीं करना है, ऑपरेटर को करना है गलत सेलेक्ट। यानी कि आपने एयरटेल का नंबर एंटर करा या फिर आपका जिस भी कंपनी का ऑपरेटर है उसको यहाँ पे चेंज करके एंटर करना है। यानी कि जैसे मेरा यहाँ पे जियो ऑपरेटर है, मेरा ये जियो का सिम है, तो मैं यहाँ पे जियो सेलेक्ट नहीं करूँगा, मैं यहाँ पे बीएसएनएल या फिर एयरटेल या फिर अदर कोई भी ऑपरेटर आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो। आप लोगों को यहाँ पे यही ट्रिक लगाना है, तभी आप लोगों को लेजी पे का ऑप्शन मिलेगा और तभी आप लोग lazypay लेटर को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। ऑपरेटर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे वैल्यू डालने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे वैल्यू आप अपने अकॉर्डिंग एंटर कर देंगे जितना भी अमाउंट आपको बैंक में ट्रांसफर करना है, ठीक है। उसके बाद रिचार्ज का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ सिंपली रिचार्ज पे क्लिक कर देंगे। अब रिचार्ज पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे, कभी कभी ये ऑपरेटर को नहीं लेगा तो आप लोग एक दो बार ट्राई कर लेंगे, ठीक है। तो अभी जैसा कि यहाँ पे ऑपरेटर नहीं ले रहा है, एरर शो कर रहा है, तो आप एक दो बार ट्राई करोगे तो ये ले लेगा। अब यहाँ पे देख सकते हो गाइस कि मेरा मोबाइल नंबर वगैरह यहाँ पे आ चुका है ये, ठीक है, मोबाइल नंबर वगैरह आ चुका है और यहाँ पे पेमेंट गेटवे जो है ओपन हो गए। हम सौ रुपये का यहाँ पे रिचार्ज कर रहे हैं। इसके बाद गाइस आप लोगों को क्या करना है कि सिंपली नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि आपको लेजी पे का ऑप्शन मिल चुका है। ये देख सकते हो गाइस यहाँ पे लेजी पे का ऑप्शन आ चुका है। अदर किसी भी प्लेटफॉर्म पे आप लोगों को लेजी पे का ऑप्शन नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे लेजी पे के साथ साथ और भी कई सारे ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे। अमेजॉन, मोबीक्विक, फ़ोनपे या फिर ओला मनी पोस्ट पेड की लिमिट भी बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो अभी हम सिंपली बात कर रहे हैं लेजी पे की।
तो गाइस यहाँ पे लेजी पे का ऑप्शन आ चुका है, आप लोग सिंपली लेजी पे पे टैप कर देंगे। इसके बाद किस यहाँ पे आप लोगों को अपना लेजी पे अकाउंट लॉगिन करना होगा। लेजी पे अकाउंट लॉगिन करने के लिए यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल के सिंपली सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा, तो वो ओटीपी आप लोग यहाँ पे फिलअप करके सिंपली यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन आएगा, तो आप सिंपली पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। आप जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करेंगे आपकी जो पेमेंट है वो लेजी पे से कट हो जाएगी, यानी कि लेजी पे से पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे आपकी जो पेमेंट है वो फेल्ड हो। अब पेमेंट फेल्ड होने के बाद गाइस आपने क्या करना है कि सिंपली बैक आ जाना है। बैक आने के बाद सिंपली आपने होम स्क्रीन पे आ जाना है। होम स्क्रीन पे आने के बाद गाइस यहाँ पे आप लोगों को देख सकते हो थ्री लाइन का एक ऑप्शन मिलेगा, यानी कि थ्री आइकन मिलेगा, तो आप लोग सिंपली इस पर क्लिक करोगे। अभी इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पे एक रिचार्ज पॉइंट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हो रिचार्ज पॉइंट, तो आप लोगों ने सिंपली रिचार्ज पॉइंट पे क्लिक कर देना। अब रिचार्ज पॉइंट पे क्लिक करने के बाद गाइस आपका जो भी अमाउंट है वो यहाँ पे शो हो जाएगा, यानी कि आपने जितने का भी रिचार्ज करा है, जितना भी अमाउंट डाल के यहाँ पे रिचार्ज करा और आपका जो रिचार्ज वो फेल्ड हो चुका है, उसके बाद गाइस आपका जो अमाउंट है वो यहाँ पे रिफंड कर दिया जाएगा रिचार्ज पॉइंट में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो भी अमाउंट टोटल का टोटल रिफंड कर दिया जाएगा, आपसे एक रुपये भी चार्ज नहीं लगाया जाएगा। अब इसके बाद गाइस आप लोगों को क्या करना है, सिंपली यहाँ पे अपना बैलेंस चेक करने के बाद सिंपली बैक हो जाना है, ठीक है। अब इसके बाद गाइस आप लोगों को क्या करना है, चलिए वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। बस आप लोग वीडियो विदाउट स्किप करे हुए कंटिन्यू देखते रहिए, ठीक है। तो अब इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हो डिजिटल गोल्ड का ऑप्शन आ रहा है, आपने सिंपली इस पर कर देना है क्लिक। अब इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपने क्या करना है कि यहाँ पे सबसे ऊपर आपका आ जाएगा मोबाइल नंबर, ठीक है। सबसे ऊपर आपका आ जाएगा मोबाइल नंबर, उसके बाद सेफ गोल्ड यहाँ पे ऑपरेटर जो भी है सेफ गोल्ड यहाँ पे डला होगा। इसके बाद क्या करना है गाइस, आपने यहाँ पे करना है अमाउंट एंटर। आपका जितना भी रिचार्ज पॉइंट ऐड हुआ है, यानी कि आपने जितने का रिचार्ज करा था वो रिचार्ज फेल्ड हो गया था, उसके बाद आपका जो भी अमाउंट है वो आपके इस रिचार्ज पॉइंट वॉलेट में ऐड हो गए थे, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे क्या करना है कि आपने अमाउंट एंटर कर देना है, आप जितने अमाउंट का गोल्ड बाय करना चाहते हो। अब गाइस यहाँ पे आपको गोल्ड बाय करना पड़ेगा, तभी आप लोग जो है इस अमाउंट को अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। डायरेक्ट इस अमाउंट को बैंक में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हो। तो अभी ये क्या करना है, यहाँ पे अमाउंट एंटर करने के बाद सिंपली यहाँ पे रिचार्ज का ऑप्शन आ रहा है, फिर से आपने रिचार्ज पे कर देना है क्लिक। अब रिचार्ज पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे गाइस आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे गाइस काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि हम डायरेक्ट क्यों नहीं गोल्ड बाय कर लेते हैं लेजी पे के थ्रू। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो आप लोगों को कहीं पे लेजी पे का ऑप्शन नहीं मिलेगा, यानी कि आप लोग डायरेक्ट गोल्ड बाय करने जाते हो या फिर अमेज़न का गिफ्ट कार्ड बाय करने जाते हो तो यहाँ पे लेजी पे का ऑप्शन आप लोगों को कहीं पे भी नहीं मिलेगा। अब इसके बाद गाइस आप लोगों को क्या करना है कि आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा। अब गाइस यहाँ पे आपने जो भी रिचार्ज करा था, जो भी आपके रिचार्ज पॉइंट थे, वो ओला मनी के ऊपर यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा आप लोगों के सामने कि यूज रिचार्ज पॉइंट, यानी कि आपके अकाउंट में अगर स्पेशल बैलेंस है, आपने जैसे यहाँ पे मैंने निन्यानवे रुपये एंटर करे और मेरे वॉलेट में निन्यानवे रुपये अभी नहीं है, अगर आपके वॉलेट में उतना अमाउंट होता है तो आपके सामने यहाँ पे रिचार्ज पॉइंट यूज करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, यानी कि रिचार्ज पॉइंट से पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब आप लोग जैसे रिचार्ज पॉइंट से पेमेंट कर दोगे उसके बाद गाइस आपका जो गोल्ड है वो सक्सेसफुली यहाँ पे बाय हो जाएगा। गोल्ड बाय होने के बाद गाइस आपको क्या करना है कि यहाँ पे देख सकते हो चेक गोल्ड ट्रांजेक्शन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है।
तो आपने सिंपली कर देना है चेक गोल्ड ट्रांजेक्शन पे क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस आप जो भी गोल्ड यहाँ पे बाय करके रखते हो, जैसा कि देख सकते हो मैंने यहाँ पे पहले इसके थ्रू lazypay लेटर के लिमिट बैंक में ट्रांसफर करा था, गोल्ड बाय करा था, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी जो ट्रांजेक्शन वो बताई जा रही है। तो आप जो भी ट्रांजेक्शन करते हो वो यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आपने क्या करना है कि गोल्ड को सेल करना है। तो सेल करने के लिए गाइस यहाँ पे साइड में देख सकते हो सेल का ऑप्शन आ रहा है, सेल गोल्ड का ऑप्शन आ रहा है। तो आप लोग सिंपली इस पर क्लिक करोगे। अब इस पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ से आप लोग जो है अपने गोल्ड को सेल करके उसको अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो उसके लिए क्या करना है गाइस, यहाँ पे आप लोग गोल्ड ग्राम या फिर यहाँ पे अमाउंट एंटर कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको अपनी थोड़ी सी बेसिक डिटेल भरनी है, जैसे कि यहाँ पे आपको टाइप ऑफ ट्रांसफ़र, तो इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि bank transfer, UPI, Paytm wallet, Amazon Pay wallet, उसके बाद मोबीक्विक वॉलेट। तो यहाँ पे सिंपल सा आसान तरीका ये है कि आप लोग यूपीआई वाला ऑप्शन सेलेक्ट करो। उसके बाद टोटल अमाउंट ट्रांसफर यहाँ पे ऑटोमेटिक ही आ जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी एंटर कर देना है, ठीक है। तो ये सभी डिटेल फिलअप करने के बाद जैसे ही आप लोग सेल गोल्ड पे क्लिक करोगे वैसे ही आपका जो गोल्ड है वो सेल हो जाएगा। तो यहाँ पे गाइस फिलहाल ये जो एप्लीकेशन है ये बिल्कुल वर्किंग है। अभी ये जो एप्लीकेशन वर्क कर रही है, जिस तरीका जो तरीका मैंने आप लोगों को बताया, अगर आप लोग इसको फॉलो करते हो तो यहाँ पे आप लोगों को लेजी पे का ऑप्शन मिलेगा। हालांकि इस पर थोड़ा टाइम लगता है, थोड़े बहुत चार्जेस भी आपको ज़्यादा पे करने पड़ेंगे, यानी कि आप लोग गोल्ड वगैरह बाय करते हो तो पाँच से छः परसेंट के चार्जेस तो आपको पे करने ही पड़ेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट भी करना पड़ेगा, यानी कि थोड़ा सा समय लगेगा उस अमाउंट को आपके बैंक में ट्रांसफर होने में। तो I hope guys कि आप लोगों को थोड़ी बहुत ये जानकारी पसंद आई होगी। गाइस थोड़ी बहुत ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.